हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये pgt नागरिक शास्त्र का भाग 150 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade और जीआईसी की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक किया करिए और शेयर किया करिए। दोस्तों, आप लोग हमारे हौसले को बढ़ाने के लिए कमेंट भी कर सकते हैं। आपका एक कमेंट हमारे लिए समझ लीजिए ऑक्सीजन का काम करता है, तो इसलिए कमेंट करना ना चूकें और लाइक करना ना भूलें। ये लाइक और कमेंट ही आपका जो है एक प्रकार से हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करता है। तो दोस्तों, आज का जो क्वेश्चन होने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये परीक्षा में आने की पूरी पूरी संभावना है। पेपर कैसा लग रहा है आखिरी में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपके लिए कैसा रहा। दोस्तों, 71 नंबर क्वेश्चन है और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है। तो पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो 71 नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है, किसने राज्य का इस प्रकार वर्णन किया है कि संपूर्ण विज्ञान में साझेदारी, संपूर्ण कला में साझेदारी, प्रत्येक सद्गुण और संपूर्ण पूर्णता में साझेदारी है। किसने राज्य का इस प्रकार वर्णन किया है कि यह संपूर्ण विज्ञान में साझेदारी, संपूर्ण कला में साझेदारी, प्रत्येक सद्गुण और सभी पूर्णता में साझेदारी है। ऑप्शन एक है एडमंड बर्क ने, ऑप्शन दो है अरस्तु ने, ऑप्शन तीन है मैकाइवर ने, ऑप्शन फोर है मार्गन ने। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इकहत्तर का, इकहत्तर का एक आंसर सही हो जाएगा। एडमंड बर्कर महोदय का यह कथन है। एडमंड बर्कर महोदय ने राज्य का इस प्रकार वर्णन किया है कि यह संपूर्ण विज्ञान में साझेदारी है, संपूर्ण कला में साझेदारी है, प्रत्येक सद्गुण और सभी पूर्णतया में साझेदारी है। इसी को क्या उन्होंने कहा है, राज्य का वर्णन किया है, राज्य कहा है कि ये हर तरह से देखा जाए तो विज्ञान में भी राज्य का साझेदारी है, भागीदारी है, कलाओं में भी इसकी भागीदारी है और प्रत्येक सद्गुण और सभी पूर्णतया में ये क्या है, साझेदारी है, पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेशन है इसका। तो इस प्रकार उन्होंने राज्य का वर्णन एडमंड बर्क ने किया है। इस प्रकार से आगे देखते हैं बहत्तर नंबर क्वेश्चन। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मैं वह पीटर हूँ जिसने अपने गुरु को नकार दिया, यह कथन किसका है? मैं वह पीटर हूँ जिसने अपने गुरु को नकार दिया, यह कथन किसका है? ऑप्शन एक है अरस्तु का, ऑप्शन दो है लेनिन का, ऑप्शन तीन है जे एस मिल का और ऑप्शन चार है टी एच ग्रीन का। तो आंसर किसका हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन तीन सही हो जाएगा, बहत्तर का तीन जे एस मिल का। यह कथन जे एस मिल का है कि मैं वह पीटर हूँ जिसने अपने गुरु को नकार दिया। ठीक है, ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा जे एस मिल। आगे देखते हैं तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, केसी ह्यूयर द्वारा प्रतिपादित व्यवस्थाओं व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ है। जो कमी आती है व्यवस्थापिका व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ क्या है ये बताना है। केसी ह्यूयर द्वारा ने जो प्रतिपादित किया गया है व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ क्या है, उनमें ऑप्शन एक है उनकी कानूनी शक्ति में क्या हो कमी, उनकी प्रतिष्ठा तथा स्थिति में अवनति। ऑप्शन तीन है दूसरी संस्थाओं की बढ़ती हुई शक्तियों की तुलना में उनकी स्थिति में उतार। ऑप्शन फोर है सरकार के बढ़ते हुए कार्यों को करने में उनकी अक्षमता। तो आंसर क्या हो जाएगा तिहत्तर का दोस्तों, तिहत्तर का तीन आंसर सही हो जाएगा कि दूसरी संस्थाओं की बढ़ती हुई शक्तियों की तुलना में उनकी स्थिति में क्या हुआ है, उतार हुआ है। यही क्या है व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ है। और ये अर्थ किसने दिया है, तो ये अर्थ दिए हैं केसी ह्यूयर ने। केसी ह्यूयर द्वारा प्रतिपादित व्यवस्थापिकाओं के ह्रास का अर्थ क्या है, तो आंसर हो जाएगा दूसरी संस्थाओं की बढ़ती हुई शक्तियों की तुलना में उनकी स्थिति में उतार होना, कमी होना। आगे देखते हैं दोस्तों, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, इतिहास की भौतिकतावादी व्याख्या के अनुसार सामाजिक संरचना की निम्नलिखित परतों की प्राथमिकता का सही क्रम क्या है। इतिहास की भौतिकवादी व्याख्या के अनुसार सामाजिक संरचना की निम्नलिखित परतों की प्राथमिकता का सही क्रम क्या है ये बताना है। और इधर कूट के सहायता से आपको आंसर दिया देना है। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर दीजिए। ऊपर आपको विकल्प दिए गए हैं, चार ऑप्शन है, क्रम में उनको व्यवस्थित करना है। पहले क्या होगा, उत्पादन के संबंध, विचारधारा, उत्पादन की शक्तियाँ, कानून और राजनीतिक संगठन। तो पहले सही क्रम में क्या आएगा दोस्तों, तो पहले सही में आपका जो आएगा वो है आपका उत्पादन की शक्तियाँ आ जाएगा पहले में, और दूसरे नंबर पे इस तरह नंबरिंग कर लेते हैं। पहले पे ये हो जाएगा उत्पादन की शक्तियाँ, और इसके बाद जो आपका आएगा दूसरे नंबर पे वो हो जाएगा उत्पादन के संबंध हो जाएगा दूसरे नंबर पे। इसके बाद हो जाएगा दोस्तों तीसरे नंबर पे आपका क्या हो जाएगा, कानून और राजनीतिक संगठन, उसके बाद आपका विचारधारा हो जाएगा। तो इसको नंबरिंग के अनुसार सही करते हैं तो आपका दो नंबर सही हो जाएगा। तो दो नंबर सही कर लेंगे, इस तरह संरचना बनती है। तो इसको आप श्रेणी वाइज मतलब क्रमबद्ध लगा लेंगे। आगे देखते हैं पचहत्तर नंबर, मार्क्सवादी केवल वही है जो वर्ग संघर्ष की मान्यताओं को मजदूर वर्ग की तानाशाही की मान्यता तक ले जाता है, यह किसने कहा था?
मार्क्सवादी केवल वही हैं जो वर्ग संघर्ष की मान्यताओं को मजदूर वर्ग की तानाशाही की मान्यताओं तक ले जाता है, यह किसने कहा था? ऑप्शन एक है लेनिन ने, ऑप्शन दो है स्टालिन ने, ऑप्शन तीन है ट्रास्टी ने, ऑप्शन फोर है वर्नस्टीन ने। तो पचहत्तर का क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? तो पचहत्तर का तीन हो जाएगा ट्रा ट्राटस्की ने। ट्राटस्की ने यह कथन कहा था कि मार्क्सवादी जो हैं केवल वही हैं जो वर्ग संघर्ष की मान्यताओं को मजदूर वर्ग की तानाशाही की मान्यता तक ले जाते हैं। दोस्तों ये सब कथन, एक कोटेशन आप कहीं कॉपी में ज़रूर लिख लें, क्योंकि कोटेशन और ये जो कंटेंट है, कथन है, यही पेपर में ज़्यादा पूछे जाते हैं। पेपर में आपको यही सब मिलेगा, पुस्तकें मिलेगी और उनके कोटेशन मिलेंगे, कुछ अनुच्छेद मिलेंगे, तो इनको आप लिखते जाइए और बार-बार रिपीट करते जाइए। और आपको एक सजेशन दे रहे हैं दोस्तों कि आप वीडियो तो देखिए ही, साथ में साथ आप क्या करते रहिए, एनसीईआरटी की जो बुक है उसको ज़रूर पढ़ते रहिए। एनसीईआरटी छः से लेकर बारह तक आप उठा लीजिए, आप सब पढ़िए। अगर आप pgt का एग्जाम दे रहे हैं तो आप सिर्फ हिस्ट्री का जैसे देना है आपको, तो हिस्ट्री से संबंधित जितनी पुस्तकें हैं छः से लेकर इंटर तक उनको, और आपको नाइन और मतलब नाइन से लेकर इंटर तक की पुस्तकों पे ज़्यादा फोकस देना है। अगर pgt देना है तो, टीजीटी देना है तो आपको छः से लेकर इंटर तक पढ़ना है। वो हर सब्जेक्ट में यही रूल अप्लाई करेंगे, चाहे वो पॉलिटी का हो, हिस्ट्री का हो, जियोग्राफी का हो, या इकोनॉमिक्स का हो, या किसी भी सब्जेक्ट का, जीव विज्ञान या फिजिक्स, कोई भी आप दे रहे हैं पेपर pgt टीजीटी का, तो आप इसको बेस रख कर करिएगा, क्योंकि ltgrade में तो आपका एनसीईआरटी पूरा पूछेगा। और इसके बाद रही बात, जैसे एलटी में भी आपका आपको दिखने को मिल जाएगा एनसीईआरटी, अगर KVS का एग्जाम देने जा रहे हैं तो उसमें भी एनसीईआरटी मिल जाएगा। अब आपका जो एनबीएस का है, एनबीएस का नवोदय स्कूल का, उसका भी आपका अब pgt बाकी रह गया है, तो pgt में आपको मिल जाएंगे एनसीईआरटी के जितने हैं वो। विश्व के इतिहास अगर पढ़ना है तो आप एलेवेंथ के बुक को ज़रूर पढ़िएगा, उसमें विश्व के इतिहास मिल जाएंगे आपके हिस्ट्री के लिए, ठीक है। और पॉलिटी का आप जो भी है एलेवेंथ ट्वेल्थ का दोनों पढ़िएगा, pgt के लिए बता रहे हैं आप। pgt आप नौ से लेकर दस तक के बुक को जरूर पढ़िएगा, चाहे किसी भी सब्जेक्ट का आप ले रहे हैं तो उस सब्जेक्ट को पार्टिकुलर उससे पढ़िए। और फिर इस मतलब देखते रहिए यूट्यूब, इस पर मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप क्या करिए वहाँ से ज़्यादा कंटेंट उठाइए, कोशिश करिए कि किताब पढ़िए, क्योंकि एकदम वहीं से लाइन उठा कर दे रहा है, सोचने पे मजबूर कर दे रहा है। जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ से और महात्मा गांधी से, इन सबसे गुट निरपेक्षता से यहाँ से क्वेश्चन आपके पॉलिटी में पूछे जाते हैं या हिस्ट्री में भी पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक जो है लगे हैं दोनों में, तो दोनों को आप कवर करते हुए लोक प्रशासन में भी ये सब क्वेश्चन यहाँ से पूछ रहे हैं। <clears throat> तो इसको ध्यान में रखते हुए आप लोग तैयारी करिए, आप लोग एनसीईआरटी को ज़रूर प्रीफर करिए, ठीक है।
एनसीईआरटी को आप ज़रूर प्रीफर करिए। इसके बुक बुक बिना पढ़े आप कोई भी, चाहे वो KVS हो, चाहे वो नवोदय हो या ltgrade हो या TGT PGT क्यों ना हो, आप उसको नहीं निकाल सकते। तो इनको आपको पढ़ना पड़ेगा, कंटेंट को ध्यान में रखना पड़ेगा। वीडियो देखकर तो निकलेगा नहीं, आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे। जो वीडियो में आपको दिख रहा है, आप समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्वेश्चन किए हैं कि नहीं किए हैं, हमको मालूम नहीं है क्वेश्चन नया है, तो आप उसको तुरंत नोट कर लीजिए। आप अलग अलग कापी बना लीजिए, अलग अलग नोटबुक, हर सब्जेक्ट का अलग रहे और उसके अनुसार आप करते रहिए। और आप KVS और नवोदय का दे रहे हैं तो आप हिंदी का अलग से, कंप्यूटर का अलग से, हर चीज़ का अलग से रिवीजन करते रहें, क्योंकि वो नंबर भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो आगे चलते हैं दोस्तों, इसका आंसर आपका तीन था, पचहत्तर का आंसर तीन था, ठीक है। और आप, आप लोग तो खुद समझदार है, ठीक है। आगे छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण नहीं है? ऑप्शन एक है लोकसभाएं, ऑप्शन दो है जनमत संग्रह, ऑप्शन तीन है आरंभक, ऑप्शन फोर है अनुपातिक प्रतिनिधित्व। तो आपको इसमें देखना है, तो आपको समझ में ए वाला नहीं आ रहा होगा और इसके बाद ए समझ में। तो आप जैसे ही आप इसके अनुपातिक जो होते हैं प्रतिनिधि, वो राष्ट्रपति के चुनाव में और उपराष्ट्रपति के चुनाव में ये प्रयोग किए जाते हैं। तो इसको बोला जाता है अप्रत्यक्ष निर्वाचन। यहाँ पे पूछा है प्रत्यक्ष प्रजातंत्र, यहाँ पे प्रत्यक्ष में ये तीनों आ जाएंगे, अप्रत्यक्ष में आपका फोर वाला आ जाएगा, तो आंसर आपका फोर सही हो जाएगा, छिहत्तर का फोर। आगे चलते हैं सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका जैसे निम्नलिखित में से किसका उदारवाद में मेल नहीं है? उदारवाद से किसका मेल नहीं है ये बताना है आपका। ऑप्शन एक है बुर्जुआ राज्य का, ऑप्शन दो है प्रतिनिधि सरकार का, ऑप्शन तीन है लोक कल्याणकारी राज्य का, ऑप्शन फोर है सीमित सरकार का। तो इसमें से जो आंसर हो जाएगा वो पहला नंबर सही हो जाएगा, बुर्जुआ राज्य का। तो निम्नलिखित में से किसका उदारवाद से मेल नहीं है? तो आंसर हो जाएगा बुर्जुआ राज का, ऑप्शन एक सही हो जाएंगे, सतहत्तर का एक। आगे देखते हैं अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, दार्शनिक राजा प्लेटो स्वयं है, दार्शनिक राजा प्लेटो स्वयं है और रिपब्लिक स्वयं प्लेटो की राजसी सत्ता के लिए दावादारी है। यह टिप्पणी किसने की थी? ऑप्शन एक है अर्नेस्ट बार्कर ने, ऑप्शन दो है सी एच पेपर ने, ऑप्शन तीन है कार्ल पॉपर ने, ऑप्शन फोर है सेबाइन ने। तो अठहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तीन सही हो जाएगा, कार्ल पॉपर ने। इसको याद रखेंगे कि दार्शनिक राजा प्लेटो स्वयं है और रिपब्लिक स्वयं प्लेटो की राजसी सत्ता के लिए दावेदारी है। यह टिप्पणी किसने की थी? तो यह टिप्पणी की थी कार्ल पॉपर ने, इसको आप याद रखेंगे। आगे चलते हैं सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, एक फ्रेमवर्क ऑफ पॉलिटिकल एनालिसिस शीर्षक पुस्तक का लेखक कौन है? A framework of political analysis शीर्षक नाम जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? ऑप्शन एक है डेविड स्टर्न, ऑप्शन दो है आमंड एवं पावेल, ऑप्शन तीन है जीन ब्लोंडेल, ऑप्शन फोर है सिडनी वर, वरना वर्बा सिडनी वर्बा। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों 79 का one David Stern. A framework of political analysis पुस्तक के लेखक हैं डेविड स्टर्न। इसको आप नोट कर लीजिए दोस्तों। क्वेश्चन आप नोट करते चलिए, जो नहीं आ रहा है, जो आ रहा है उसको करने की ज़रूरत नहीं है। और अंत तक आप ज़रूर बताइएगा कि आपने पंद्रह में कितना क्वेश्चन सही किया है। ऑप्शन एक है, क्वेश्चन अस्सी नंबर देखते हैं दोस्तों। यह किसने कहा प्रत्येक व्यक्ति एक गिना जाए तथा कोई भी एक से अधिक न गिना जाए? यह किसने कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति एक गिना जाए, कोई भी एक से अधिक न गिना जाए? ऑप्शन एक है जे जे रूसो, ऑप्शन दो है जेरेमी बेंथम, ऑप्शन तीन है जे एस मिल, ऑप्शन फोर है अब्राहम लिंकन। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अस्सी का दो आंसर हो जाएगा जेरेमी बेंथम। ये किसने कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति एक गिना जाए तथा कोई भी एक से अधिक न गिना जाए? तो एक कथन है जेरेमी बेंथम का। आगे देखते हैं इक्यासी नंबर, राल्स की न्याय की धारणा है। राल्स की न्याय की धारणा है। ऑप्शन एक है समाजवादी, ऑप्शन दो है उपयोगितावादी, ऑप्शन तीन है समुदायवादी, ऑप्शन फोर है उदारवादी। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इक्यासी का फोर सही हो जाएगा, उदारवादी। राल्स की न्याय की धारणा कैसी है? तो उदारवादी है। आगे चलते हैं बयासी नंबर देखते हैं question. The metaphysical theory of the state नामक पुस्तक के लेखक कौन है? The metaphysical theory of the state नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन एक है एल टी हॉब्सहाउस, ऑप्शन दो है बी बोसांके, ऑप्शन तीन है H F H Bradley, option four है टी एच ग्रीन। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों बयासी का एक सही हो जाएगा T L T Hobhouse. L T Hobhouse क्या हो जाएंगे? लेखक हैं the meta metaphysical theory of the state के। इसको आप नोट कर लीजिएगा, पुस्तक के एक नोट बनाते चलिए, कम से कम 100-200 पुस्तकों का आप अगर पूरा वीडियो देख लिए होंगे तो आपको 100 से 200 पुस्तकों के बारे में और कुछ जो थ्योरी है उनके बारे में जो क्वेश्चन बार बार आए हैं आपको वहाँ से मिल जाएंगे। क्योंकि हम पॉलिटी पे और हिस्ट्री पे इस मतलब इस चैनल पे बहुत ज़्यादा वीडियो पड़ा है दोस्तों। अगर आप पॉलिटी हिस्ट्री से कर रहे हैं और भूगोल का भी वीडियो है, वन लाइनर वीडियो है, तो वहाँ से आप जाकर देखेंगे तो आपको बहुत से वीडियो मिल जाएंगे। तो उस पर आप थोड़ा सा टाइम निकाल कर 10-5 मिनट अगर आप प्ले लिस्ट में जाकर उसमें आप देखते हैं तो आपको बहुत सी काम की चीज़ें मिलेगी। आप कम टाइम में जैसे 10 मिनट 5 मिनट आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पे आप वीडियो चालू कर कर देख लेंगे तो आप 10-5 क्वेश्चन तो आपको रिवीजन हो जाएंगे। हाँ, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जो आपको आते होंगे, कुछ हो सकते हैं ना आ रहे हो। और कहीं कहीं दोस्तों कभी कभी वीडियो बनाते समय अगर कोई गलतियाँ हो तो उसको भी आप सजेस्ट करिए, बताइए। ये आपका ही एक चैनल है, आप सभी लोग परिवार के सदस्य हैं, आप लोगों के वजह से ही हम बना रहे हैं, नहीं अन्यथा बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन आप लोग आएँ, आप लोग देखते हैं, थोड़ा सजेस्ट करते हैं, थोड़ा यहाँ पे मन लगता है तो इसलिए बनाया जाता है। लेकिन आप लोग जैसे ही अगर एक कमेंट करते हैं, एक लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो समझ लीजिए कि आप हमारे लिए एक मतलब एक पुरस्कार जो मिलता है ना, उस प्रकार का फीलिंग होता है कि एक पुरस्कार मिल गया है। हाँ, कुछ लोगों ने मतलब कहा है कि अच्छा कर रहे हैं, मतलब मोटिवेट होते हैं, बनाने का मन करता है। इस तरह अगर कुछ लोग बिना मोटिवेट करें तो फिर तो एकदम चला जाएगा कि अरे यार कुछ चल ही नहीं रहा है तो पढ़ाने से क्या फ़ायदा, तो ऐसा होने लगता है। लेकिन जब कुछ लोग करते हैं, भले पाँच लोग करें, दो लोग करें, एक लोग करे, तो वो लोग हैं जो मतलब थोड़ा सा मोटिवेट करते रहते हैं कि लोग आते हैं यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, नहीं तो फिर वही सब रील उल देखने वाले काम चलता रहेगा, तो पढ़ाने से लोग उब जाएंगे। आगे देखते हैं, तिरासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे चतुर्थ स्तंभ फोर्थ स्टेट कहा जाता है? ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, तो इसको इसका आंसर आपको मालूम होगा। तो निम्नलिखित में से किसे चतुर्थ स्तंभ या फोर्थ स्टेट कहा जाता है? ऑप्शन एक है नौकरशाही को, ऑप्शन दो है न्यायपालिका को, ऑप्शन तीन है प्रेस को, ऑप्शन चार है राजनीतिक दल को। तो दोस्तों अगर इसका आप आंसर जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमको कम से कम जितने लोग देखने चाहिए उतने कमेंट आने चाहिए। अगर सौ लोग वीडियो को देखते हैं, पचास लोग देखते हैं, तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसमें का जो तिरासी का है उसका आंसर क्या है। भले कोई कमेंट कर दे, लेकिन आपको ज़रूर करना है। एक मिनट हमारे लिए ज़रूर निकाल कर कमेंट करिएगा अगर आप इस क्वेश्चन तक पहुँच चुके हैं तो। तो आगे चलते हैं दोस्तों, किसने कहा था सार्वजनिक वयस्क मताधिकार वास्तव में सार्वभौमिक नहीं है? सॉरी, किसने कहा था कि सार्वज सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार वास्तव में सार्वभौमिक नहीं है? ऑप्शन एक है गिलक्राइस्ट, ऑप्शन दो है लास्की, ऑप्शन तीन है गेटल, ऑप्शन फोर है गार्नर। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? चौरासी का आंसर आपका एक के साथ जाएगा, गिलक्राइस्ट। ये किसने कहा था? तो गिल गिलक्राइस्ट महोदय ने कहे थे कि सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार वास्तव में सार्वभौमिक नहीं है। ऑप्शन एक सही हो जाएगा। आगे देखते हैं पचासी नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद संघीय संसद को राज्य सूची में सम्मिलित विषयों पर विधि निर्माण का अधिकार प्रदान करते हैं? तो कौन-कौन राज्य सूची पर विधि मतलब विधि बनाने का अधिकार संघ को देता है, मतलब संसद को देता है, संघीय संसद को। ऑप्शन इसमें दिया है, ये चार देख रहे हैं, अनुच्छेद 250, अनुच्छेद दो अनुच्छेद दो सौ बावन और अनुच्छेद दो सौ चौवन। तो इस पे जो है दोस्तों, इसमें कौन सा सही हो जाएगा ये बताना है। तो आप देख रहे होंगे कि जो अनुच्छेद पचास, दो सौ पचास और दो सौ उनचास और दो सौ बावन जो है, इन पे क्या है, राज्य सूची, राज्य का विषय होगा, राज्य सूची का विषय होगा, लेकिन इस पे जो संघीय संसद है वो बना सकती है। जबकि ये दो सौ जो चौवन है इसमें दोनों के विवाद में है। तो जब दोनों के विवाद होता है, राज्य सूची और संघ सूची के विषय पे जब विवाद होता है राज्य में, तो राज्य और संघ दोनों बनाएंगे, नियम कानून जो बनाना है बनाएंगे, लेकिन जो मान्य होगा वो संघ का मान्य होगा, जो संघीय संसद है उसका मान्य होगा, न कि राज्य का मान्य होगा। तो ये इसमें है, लेकिन बाकी के ये सब है, इन पे जो सूची है इनमें जो कानून बनाने का पूरा अधिकार है वो किसको है, संघीय संसद को ही है। तो इसमें यही पूछा है, तो आंसर आपका जो जाएगा ए ए बी सी के पास जाएगा। ये देखिए सीरियल थोड़ा गलत हो गया है, तो ए बी सी आपके पास जाएगा। तो ए वाला आप याद रखिएगा। इसमें दिया गया है अनुच्छेद चौवन में कि जो संघ है और राज्य सूची का जो विषय है, राज्य सूची में राज्य अपना विषय पे बनाएगी, संघ भी बनाएगी, लेकिन दोनों में जब विवाद होगा एक ही विषय पे, तो उसमें जो मान्य होगा वो किसका मान्य होता है, संघ का मान्य होता है। ऐसा इस अनुच्छेद में है, बाकी के सब सही हैं, तो ऑप्शन आपका दो सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे पंद्रह क्वेश्चन। तो हो सकता है कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए और लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों अगर नए हैं तो। तो दोस्तों आप सभी लोग को नमस्कार, शुभ रात्रि।